दोस्तों नमस्कार, और मैं अजीत स्वागत करता हूं आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल बीएड एग्ज़ाम पर। दोस्तों जैसा कि आप अभी यहाँ स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, बीएड फर्स्ट सेमेस्टर का result आउट हो चुका है। तो जो भी मेरे दोस्त मेरे साथी बीएड फर्स्ट सेमेस्टर का एग्ज़ाम देकर अपने result का इंतज़ार कर रहे थे, अब वो जाकर अपना result देख सकते हैं। मैं लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ। साथ ही साथ कुछ इंपॉर्टेंट बात भी मैं आपको यहाँ पे ज़रूर शेयर करना चाहूँगा आपके result के संबंध में, जो आपको जानना भी ज़रूरी है। अभी जैसा कि आपका result आया है, यहाँ पे बहुत सारे जो हमारे साथी हैं उनके रिजल्ट्स अभी नहीं भी आए हैं। इसके अलावा आपके यहाँ जो मार्क्स दिख रहे हैं ये आपके एग्रीगेट मार्क्स नहीं है, बल्कि ये आपके एवरेज मार्क है। तो याद रखिएगा, एग्रीगेट मार्क्स और एवरेज मार्क में यही अंतर होता है कि एग्रीगेट आपका हर एक सब्जेक्ट के मार्क्स को जोड़कर कैलकुलेट किया जाता है, और यहाँ पर जो आपको अभी मार्क्स दिख रहे हैं ये उन पेपर्स में भी आपको नंबर दिख रहे होंगे जिनके पेपर में आपने एग्ज़ाम नहीं दिया है। तो वहाँ पे जो आपको मार्क्स मिले हैं वो आपके एवरेज मार्क्स करके दिए गए हैं। इनको हम लोग बोलते हैं एवरेजिंग। तो एवरेजिंग के बेसिस पे आपको मार्क्स दिया गया है। आप जिन विषयों में आपने परीक्षा नहीं दी है, अगर आपको लगता है आप अपने मार्क्स से संतुष्ट नहीं हैं, तो आप उन विषयों की परीक्षा जो है आगे दे सकते हैं। आप उसमें इम्प्रूवमेंट के लिए आगे चल के पेपर दे सकते हैं। आपके result के ऊपर उसका कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। ये साफ-साफ गाइडलाइंस है, क्योंकि कोरोना काल के दौरान जिस विषय के पेपर आपके नहीं हुए हैं और आपको एवरेज मार्किंग करी जाती है, आप उसका पेपर दोबारा देकर अपने मार्क्स को इम्प्रूव कर सकते हैं अगर आप संतुष्ट नहीं हैं तो। तो आप बिल्कुल भी घबराएं नहीं। जिन दोस्तों का मार्क्स लग रहा है उन्हें कि उनकी संतुष्टि के अनुसार नहीं है, उनके एक्सपेक्टेशंस के हिसाब से नहीं है, तो प्लीज़ बिल्कुल भी ना घबराएं। और वो साथी जिन्हें ऐसा लगता है कि उन्होंने बहुत ही अच्छा पेपर अटेम्प्ट किया है और शायद उनके मार्क्स अच्छे नहीं आए हैं, मैं उनसे भी अनुरोध करूंगा कि आप बिल्कुल भी चिंतित ना हों, आप इम्प्रूवमेंट का पेपर फिल कर सकते हैं। बहुत सारे लोग कह रहे थे कि फिल नहीं कर सकते, बट मैं आपको बिल्कुल बताऊं कि आप कर सकते हैं इम्प्रूवमेंट का पेपर फिल। साथ ही साथ आप अपनी कॉपी को रीवैल्यूएशन के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। इसके फॉर्म्स अभी कुछ समय के बाद आएंगे, आप उनको अप्लाई करना चाहते हैं अगर रीवैल्यूएशन के लिए, रीचेकिंग के लिए, तो आप वो फॉर्म भर दीजिए। जिस पेपर को आपको भरना उसका कोड डालिए और उसकी डिटेल सबमिट करके आप अपनी कॉपी को रीचेक करवा सकते हैं। तो इस तरह से कुछ भी अगर आपको डाउट है, कुछ आप पूछना चाहते हैं, तो प्लीज़ कमेंट करके मुझसे बात करें, मैं आपको पूरी मदद करने की कोशिश करूंगा। साथ ही साथ जो अवेलेबल इन्फॉर्मेशन मेरे पास है मैं आप तक पहुंचाने का प्रयास करूंगा। फिर भी घबराएं नहीं। और आप सभी दोस्तों को जिनके रिजल्ट्स आए हैं और उनको काफ़ी अच्छे अंक भी आए हैं, तो सभी दोस्तों को मेरी तरफ से ढेर सारी बधाइयाँ और ढेर सारी शुभकामनाएं भी। उम्मीद करता हूँ जिन्होंने अच्छा प्रदर्शन किया या जिनके अंक थोड़े उनकी आ, बोल सकते हैं एक्सपेक्टेशन के हिसाब से, उनकी अनुमान के हिसाब से ठीक नहीं आए हैं, बिल्कुल भी ना घबराएं। अभी आपके पास पूरा अगला एक दो तीन सेमेस्टर बाकी है, आप वहां पर इम्प्रूव करके अपने मार्क्स को और बेहतर कर सकते हैं। तो दिल छोटा ना करें, जिनके अच्छे मार्क्स आए हैं बिल्कुल आप जो है अपने इस अच्छी अचीवमेंट को, सक्सेस को आप जिनको एंजॉय करें। जिनके थोड़े मार्क्स कम आए बिल्कुल भी ना घबराएं दोस्तों। मार्क्स आपकी प्रतिभा का कोई रिफ्लेक्शन नहीं है, ये ये दर्शाता नहीं है कि आपको क्या आता है क्या नहीं आता है। मार्क्स इस समय कम है तो हो सकता है नेक्स्ट सेमेस्टर में आप बहुत बेहतर भी कर लेंगे, तो बिल्कुल भी ना घबराएं, मार्क्स इंप्रूव हो जाएंगे, टेंशन ना लें। जिनके रिजल्ट्स नहीं आए हैं वो भी टेंशन ना लें, एक दो दिन में उनके भी रिजल्ट्स अपडेट हो जाएंगे, तो बिल्कुल भी टेंशन ना लें। अभी जाएं, जिन्होंने रिजल्ट्स नहीं देखा रिजल्ट्स प्लीज़ चेक करें। कोई परेशानी कोई दिक्कत होती है आप मुझे कमेंट करके बोल दें, मैं भी कोशिश करूंगा आपको बताने की। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे देता हूं और मैं आपको पेज भी शो कर देता हूं कि आप कहां पर जाकर अपना result चेक कर सकते हैं। तो आइए मैं आपको पेज पर ले चलता हूँ और आपको पेज दिखा देता हूँ। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैं आपको उस पेज पर लेके चल रहा हूं जहां आप result देख सकते हैं। तो V B S P U dot O R G dot in पर जाएंगे और आप यहां पर ये ऑप्शन दिख रहा है बी एड फर्स्ट सेमेस्टर का, मैं आपको हाईलाइट कर देता हूं। तो आप देखिए बी एड फर्स्ट सेमेस्टर का यहाँ पे ऑप्शन दिख रहा है, ग्यारह दस दो हज़ार इक्कीस को अपलोड हुआ है। आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है और आप इसके बाद जो है अपना result यहाँ से चेक कर सकते हैं। यहाँ पे आपको जो है अपने रिजल्ट्स में एंटर करना है रोल नंबर, रोल नंबर, उसके बाद में ईमेल जो भी आपका आएगा वो, और कैप्चा एंटर करने के बाद सबमिट करिए। अगर आपका result वेबसाइट पर अपलोड हो गया है तो डिक्लेयर दिखाएगा यहाँ पे। हो सकता है आपके अपडेट्स नहीं हुए होंगे मार्क्स, तो थोड़ा वेट करिए, ये आ जाएगा कल तक, कल शाम तक, मैक्सिमम कल शाम तक सभी लोगों के result डिक्लेयर हो जाएंगे। तो आप यहाँ पर अपने result चेक कर सकते हैं। ये लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ। फिर भी कोई परेशानी हो रही हो, कुछ दिक्कत हो, कुछ भी आपको पूछना हो तो मैं आपका दोस्त हमेशा आप लोगों के साथ रहता हूँ, आप कुछ भी मुझसे पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं आगे नेक्स्ट वीडियो में, जहां मैं प्रयास करूंगा आपके नेक्स्ट आने वाले सेमेस्टर की क्लासेस के लिए। साथ ही साथ दोस्तों मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि कल से ही अब आपको जो है हमारा जो सी टेट और यूपी टेट के तैयारी के दृष्टिकोण से जो मेरा नया चैनल स्टार्ट कर रहा हूँ, आप प्लीज़ उसे भी ज्वाइन करें। वहाँ भी मैं प्रयास करूँगा कि आपको कुछ इन्फॉर्मेशन, यूज़फुल इन्फॉर्मेशन वहाँ तक शेयर करूँ। तो मिलता हूँ मैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार और धन्यवाद। ध्यान रखिए अपना।